हम लोगों ने प्रबुद्ध जनों को उसी लिए आवान करने के लिए आप आये हैं कि आप लोग चनाओं की बागडोर अपने हातों में ले करके और उत्तरप्रदेश का जो लक्स है उसके अंडो पेड़ाम देने के लिए मोदी जी को उत्तरप्रदेश की असी मनकों की हार क उपलब्द कराने में आपका योगदान बन सके इसके लिए हात्रस के योगदान के लिए आपका आउवान करने के लिए मैं स्वेम आपके बीच आया हूँ आपकी अपनी भूमिका है आप समाज की मानिता को उनकी राय को एक आवाज देते हैं उन्हें अपने ओपिनियन के माध्यम से प्रभावित करते हैं उनका मार्व दर्शन करते हैं और इसलिए जिम्मेदारी आपके ओपर है कि आपने बदलते वे भारत को देखा है आपने नए भारत का दर्शन किया है यह भारत जहां पर 2004 के पहले की अराजकता भी आपने देखी है और 2014 के बाद एक भारत स्रेश्ट भारत जहां सुरक्सा भी है तो संब्रिदी भी है जहां पर आजिविका है तो आपकी आस्ता को सम्मान भी है बैस्विक मंजबर भारत का सम्मान बढ़ा है आज दुनिया के अंदर भारत का सम्मान बढ़ा है तो इस सम्मान भारत के 140 करोड लोगों का सम्मान है सीमाएं सुरक्सित हुएं पूरी तरह सुरक्सित हुएं भारत की सीमाएं अब दुस्मन भारत की सीमा में बुसने का तु साहस नहीं कर सकता आंत्रिक सुरक्षा किस्तिदी बेहतर हुई है नकसलबाद आतंगबाद ये सब समाप्त हुआ है अत्यादुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर हाईवे, रेलवे, कहीं मेट्रो कहीं पर एक्स्प्रेस वे फोर लेन और टू लेन की कनेक्टिविटी आई आई टी, आएम, एम्स, मेडिकल कॉलेज इंजिनेरिंग संस्तान ये आज हमारी पैचान बन रहे हैं गरीब कल्यानकारी योजनाओं कि तो कोई सानी नहीं यानि ये सभी ने भारत की पैचान बन रहे हैं और इन पैचानों के माध्यम से हमने मोदी जी की गारंटी को भी जमीनी धरातर पर उतरते वे देखा है और इसलिए तो पुरे देश को मोदी की गारंटी पर विश्वास है ये मोदी जी की कारंटी क्या है ये मोदी जी की कारंटी सर्मांगीर्ण विकास की है विक्सित भारत की है और उस विक्सित भारत के लिए जिस विक्सित भारत में बिना भेदवाव के हर व्यक्ति हर समदाए हर जाति के लोगों को पुरा सम्मान मिले आगे बढ़ने का उसर मिले बेटी हो या ब्यापारी दोनों को समान रूप से सुरक्सा की गारंटी हो जहां पर अराजकता नहीं बलकि कानौन का राज हो जहां जातिवाद नहीं परिवारवाद नहीं जहां पर सब का साथ और सब के विकास के माध्यम से समाज के प्रतेक तपके को सासन की योजना का लाब मिल सके भारत के सपने को साकार करने के लिए आज हम सब आपके बीच में आये हैं यह चुनाओ फेमली फस्ट बनाम नेशन फस्ट के बीच में है जातिवाद बनाम सबका साथ और सबके विकास के बीच वका है यह चुनाओ तुष्टी करन बनाम भारत की आस्ता के बीच का चुनाओ है और इसमें हम सब को देखना है जो लोग अराजकता पैदा करते थे कर्फ्यू लगाते थे दंगा करवाते थे सत्ता फिर उनके हातों में आएगी या दंगा मुक्त कर्फ्यो मुक्त एक सुरक्सित वातावरण देने वाली प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रत्व की और सरकार में जिसने बिना भेद भाव के सासन की योजना का लाब लोगों को प्रधान किया है कोई सोस्ता था यह देश उननिस सब सेंटालीस में आजाद हुआ लेकिन तो हजार चौदा तक इस देश की बड़ी आवादी ऐसी थी जो रासन के लिए तड़ती थी आज मोदी जी के नित्रतव में असी करोड़ लोगों को फ्री में रासन की सोगात मिल लई है करोड़ों लोग ऐसे थे जिनके पास सिर ढखने के लिए छट नहीं था आज मोदी जी के नित्रतव में बेन और वाईयों मोदी जी के नित्रतव में चार करोड़ परिवारों को सिर ढखने के लिए छट प्राप्त हुआ है प्रधान मंत्री आवा से उसना का लाब मिला है किसी परिवार में कोई गरीब बिमार हो जाता था लोग तरस्ते थे क्या होगा कहां जाएंगे गंबीर बिमारी हो गई तो पुरा परिमार अबा हो जाता था लेकिन आज देश के अंडर साट करोड़ लोगों को पांच लाख रुपे की स्वास्ते पीमा का कबर प्रधान मंत्री आयुस्मान भारत योशना के अंदर उपलब्द हुआ है देश आजाद हो गया लेकिन लोगों के घर में बिजली नहीं पहुँची थी डाई करोड़ लोगों को फिरी में बिजली के कनेक्शन उपलब्द कराए गए दस करोड़ परिवारों में फिरी में रसोई केस के कनेक्शन उपलब्द कराए गए यही है मोदी की गारंटी बिना भेद भाव के ना जाती देखी गई ना पाती देखी गई ना छेतर देखा गया ना भासा देखा गया यही है सब का साथ और सब के विकास का भाव जो वास्तों में भारत का दर्शन है जो लोग आज भी मोदी जी पर उंग्ली उठाने का प्रियास कर रहे हैं वे भारत के विकास के अवरोतक है वे विक्सित भारत के मार्ग के बैरियर है हमें उस बैरियर को हटाना पड़ेगा और मोदी जी के नित्रत्त्व में एक सुरक्षित और संब्रित भारत की प्रकल्पना को साकार करने के लिए हम सब को कारे करना होगा और इस दिश्य चुनाओं महत्वून है इन चुनाओं के लिए पब्लिक को बताना क्योंकि यहां पे तीसे चड़ में चुनाओंगे और तब तक गर्मी भी चड़ चुकी होगी और बेनों भाईयों उस समय हमें किसी भी प्रकार की प्रवाह के वेगर मोदी जी के नित्रतों पर विश्वास करते हुए भारती जनता पार्टी और सयोगी दलों ने जिने भी अपना प्रत्यासी बनाया है और प्रत्यासियों के पक समय अपना एक-एक बोर्ट पोल करने के लिए आम जनता जनारदन को तैयार करना है और यहात्रस तो यहात्रस की तो अपनी पैचान है दाओ जी की तो भूमी है ही साथ साथ हींके खुस्वू देश के अंदर भी जा सके वहां तक पहुचाने के लिए अनूप बालमिकी को भारतिय जनता पार्टी ने इसलिए अपना प्रत्यासि बनाया है यह पार्टी के बिवस्ता का एक हिस्सा होता है आज कोई एक प्रत्यासि है कल नया प्रत्यासि आ सकता है सिराजबीर सिंग दिलेर वर्तमान में सांसत है और मुझे बहुत अच्छा लगा वे आज अपना असरिवाद प्रदान करने के लिए इस मंच पर आये हैं अनूप बालमिकी को असरिवाद देने के लिए आपका शिवाद उन्हें प्राप्त हुआ और उन्होंने लगातार अपनी सहस्ता और सरलता के करण इस पूरे छेत्र को प्रत्नित्व दिया अपनी विरास्त को आगे बढ़ाते वे सिराजबीर सिंग दिलेर ने उसी कारिकरम को आगे बढ़ाया लेकिन पार्टी के कारिकरता के रुपए पार्टी का आदेश आया कि नहीं इस बार एक नया प्रत्यास्वी वहाँ पर आएगा आपको पार्टी में दूसरे कारे के साथ जुड़ना है वे उसी निष्टा के साथ लगे हैं और मुझे प्रसंता है कि सिराजबीर सिंग दिलेर आज यहाँ पे हमारे इस कारिकरम में मंच पर आये हैं मैं उनका हिर्दे से विनंदन करता हूँ मेरी आप सबसे फील है कि किसी भी लोगसभा छेतर के प्रत्यासी के लिए चुनाओं के दोरान क्योंकि सियनूप पालमिकी को प्रत्यासी हम लोगों ने इस समय बनाया इस से पहले वो सरकार में मंत्री थे और मंत्री होने के नाते मैं उनको पुरे प्रदेश में दोड़ाता था कि भई देखो पर कभी पूराब में कभी पस्सिम में कभी बुंदेल खंड में कभी मद्द छेतर में अलग अलग छेतर में जिले जिले जाओ जनता की समस्य का समाधान करो पबलिक के लिए कारे करो पुरी निश्टा के साथ कारे करता रहा पुरी मांदारी के साथ कारे करता रहा एक-एक बीच आ रहे होंगे, समय दे रहे होंगे और ये संभव नहीं हो सकता कि एक-एक घर में जा सके एक-एक घर में, एक-एक परिवार के घर में जाकर के इस समय चुना के दोरान कठिन होता है क्योंकि इसी दोरान उनको अपना इनोसी भी लेना होता है इसी दोरान उनको कारेले की बिवस्ता भी देखनी होती है संगठन की बिवस्ता के साथ जोड़ना होता है देर सारे कारे होते हैं और इसलिए इस समय आप में से हर एक ब्यक्ति को अनूब बालमी की बनना पड़ेगा नरेंदर मोदी बनना पड़ेगा जैसे मोदी जी के नित्रतों में पुरा देश चुनाव लड़ा है ऐसे ही इनके प्रतिनिधी के रूप में घर-घर जाना पड़ेगा और घर-घर जाकर के आप सभी प्रत्यासियों सभी जनता जनारदन से पील करें कि मोदी जी के नित्रतों में भारत को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनाने के लिए एक विक्सित भारत आत्म निर्भर भारत ग्लोबल लीडर भारत एक ऐसा भारत जो दुनिया का पिशलगू न बने बलकि दुनिया जिसके पीछे पीछे चले उस भारत को बनाने के लिए मोदी जी को तीसरा कारेकाल देना उस चेक है मोदी जी के तीसरे कारेकाल का मत्तब पहले तीन वर्स में भारत दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थ विवस्ता बन जाएगा हर भारत काशी की गौरब की बात होनी चाहिए और इसके लिए अनुबालमिकी के लिए यहां पर आपको एक-एक घर में जाना पड़ेगा और यह तभी हो पाएगा जब आप सभी एक-एक परिवार को मद्दान करने के लिए प्रेदित करेंगे एक-एक व्यक्ति को तयार करना है और यह जिम्मेदारी आपकी है बूथों को समालना आपकी जिम्मेदारी है हर प्रकार से एक-एक व्यक्ति को जो जिस छेत्र में है धर्माचारे अपने अस्तर पर अपने अभिहान को आगे बढ़ाए संगठन को उनकी जानकारी दिला दें समाझ के प्रतेक तप्रके को इसके बारे में जाग रूक करने में अपना योग्दान दें सिकसक समदाए अपने तरीके से समाझ का प्रबुद्ध जन अलग अलग तरीके से अगर इस कारिक्रम के साथ जुड़ता है कोई कारण नहीं कि इस्री अनुप पालमी की भारी बहमत से विजयी बनकर कि एक नए रिकॉर्ड के साथ देश की संसत में पहुँचेंगे और देश की संसत में उन्हें पहुँचाने के लिए आपका आउहान करने के लिए ही आदमे हातरस में आया हो मैं आपका विनंदन करूंगा कि आपने विधान सवाद चुनाओं में हमारे सभी विधायक परत्यासियों को यहां से विजयी बना कर कि भेजा मैं आया था उस समय अंजुला महौर जी की परचार में आया था बिरिंद राना जी के बली आया था च्छर्रा में भी मैं आया था और इन सभी परत्यासियों के लिए मैंने उस समय अपील करने के लिए मैं आया था और मैं आपका अभारी हूँ कि आपने उस समय अपना असरिवाद दिया था जनता जनारदन का असरिवाद पराप्त हुआ था आज प्रदेश में सरकार है आज मुझे बताओ प्रदेश में सरकार है तो सुरक्सा का माहूल भी है न विकास भी हो रहा है गरीब कल्यानकारी योजनाई जमीनी धरादल पर उतरती भी दिखाई दे रही है लोगों के मन में एक अपनतों का बाउ है और देखिए सरकार आती ह है तो कैसे कारे होती है सब के मन का कारे कैसे घरीब को गरीब कल्यानकारी योजनाए दर्माचारियों के लिए क्या चाहिए उनके लिए चाहिए पीडियान खप गई और एक pessimितमना थी खहिए इत्याह में प्रभू राम बिराजमान और अयोद्या में रामलला का बिराजमान होना एक और और दूसरी तरफ अयोद्या का जो एरपोर्ट का नाम करना है वो महरसी बालमी की जी कही नाम पर है देखो कितना अत्बु संजोग है प्रबु राम के साथ हमारा संबाद बनाने का काम किसी ने किया था तो तिरकाल दरसी रिसी थे भग्मान बालमी की महरसी बालमी की थे जिन्हों ने एक काम किया था और आज तो हम एक बार अयोध्या भी प्रबु राम का स्मण कर लेते हैं तो उससे भी हमारा काम चल लेता है दूसरी तरफ अनुबालमी की कोवे आप बोड़ दे देंगे तो सीधे संबाद जुड़ जाएगा इसलिए आज की आउसर पर मैं आप सबसे पील करूँगा हमें चुनावी सभाओं के लिए हम लोग अलग से आएंगे मैं किवला आज आप से पील करने के लिए आया हूँ कि आपको अभी से लगना है अभी से कारे के साथ जुटना है और अब आप यह मत दोखेंगे कि एक मेना इतने दिन बाकी रह गए कुछ नहीं आज से ही चुनाव पर चार के लिए लग जाना है अभी से माहोल बना देना है जिससे सामने कोई दिखाई न दे इस परकार की इस्तिति आपको माहोल पैदा करना है कि एक तरफा चुनाव दिखाई दे और इसके लिए भारतिय जनता पार्टी और अफसयोगी दलों के साथ मिलकर के जो रणी ती यहां पर संगठने बनाई होगी कि भारतिय जनता पार्टी लोगदल अपना दल निसाद पार्टी आपने राजभर पार्टी यह सभी लोग मिलकर के जो भारतिय जनता पार्टी का मोधी जी के नित्रुतों में एंडिये गड़वंदन है यह सभी लोग मिलकर के जनता जनार्वन के आश्रिवाद के मात्यम से भारतिय जनता पार्टी के प्रतियास्यों को भारी बहुमत से विजय बनाने के लिए कारे करेगा आज के सौसर पर मैं एक बार फिर से इस पावंदरा को दाओजी की इस पावंदरा को कोटी कोटी नमन करता हूँ आप सब के प्रति आगामी जो परव और तेवार हमारे आने जा रहे हैं बासंतिक नौरात्री भी है राम नौवी भी है तो इसकी